well hello dosto, कभी भी आप अगर कहीं पे हेडफोन लेने गए होगे अपनी mixing के लिए या वैसे भी गाने वाने सुनने के लिए, तो आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि उसमें कहीं ना कहीं लिखा होता है ohms, और कहीं भी आपने सुना भी होगा या फिर मेरी कोई प्रीवियस वीडियो देखी होगी headphones वाली, तो उसमें भी मैंने बोला था कि जितने ज़्यादा ohms उतनी ज़्यादा क्वालिटी, ये है फलाना ढिमकाना। तो ohms आखिर है क्या चीज़ और ये हमें headphones या फिर कोई भी चीज़ लेने में क्यों हेल्प करने वाला है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि ये चीज़ सारी ज़िंदगी काम आने वाली है। अपने लिए एक परफेक्ट चीज़ खरीदने के लिए ये चीज़ हमेशा काम आएगी। तो अभी हम इसको थोड़ी सी, थोड़ी हल्की सी टेक्निकल टर्म में समझेंगे, बट ऐसे समझाऊंगा कि हर किसी को समझ आएगा। ये हम अपने छोटी क्लासेस में पढ़ चुके हैं चीज़ें, बट हमें याद नहीं है और हम कोई ऐसे इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं। जैसे हमने स्कूल में पढ़ा था वैसे हमने बस रट्टे के लिए पढ़ लिया, बट समझ में नहीं आया ये चीज़। तो देखो, एक हो गई हमारी रजिस्टर, are से ऐसे गंदा सा आर बना दिया मैंने, और एक हो गया हमारा रिएक्टेंस, ये और ज़्यादा गंदा आर को हम रिएक्टेंस मान लेते हैं। तो अभी मैं बताऊंगा, मतलब लोग सोच रहे होंगे ये तो बहुत ज़्यादा टेक्निकल हो गया, रजिस्टर वगैरह ये क्या, अरे कतई ईजी है भाई, सुनो, ठीक है, कुछ भी नहीं है ये। और उसके बाद हो गया इम्पीडेंस। ये तीन चीज़ें डिसाइड करती हैं हमारे headphones में से कैसा साउंड आएगा और कहाँ वो हेडफोन चलेगा कहाँ नहीं चलेगा। अभी सबसे पहले हम समझेंगे रजिस्टर को या, या फिर रेजिस्टेंस को। तो देखो, हमने देखा होगा ना, कोई भी अगर इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट देखा होगा हमने कुछ भी, तो उसमें एक तरह का रजिस्टर होता है, कभी भी देखा होगा, मैं इमेज दिखा देता हूँ कि क्या होता है। तो ये इस तरीके का होता है, ये ऐसा होता है, इसके बीच में ऐसे कोई चीज़ होती है और ये ऐसा होता है। तो ये एक्चुअली में ये रजिस्टर काम कैसे करता है, इसका काम है कि जो हमारा करंट पास हो रहा है उसकी वोल्टेज को कंट्रोल करना। अब जैसे कि फाइव एम्पियर करंट आ रहा है तो वो करंट गुजरेगा, बीच में रजिस्टर लगा हुआ है, उस करंट को कम करेगा वो और टू या थ्री एम्पियर में बदल देगा। तो काम कैसे करता है, जैसे कि हमारा ये रजिस्टर, मैं इसको थोड़ा बड़ा बना देता हूँ ताकि आसानी से समझ में आए। ये गंदा सा रजिस्टर बना दिया मैंने फिर से। तो अभी क्या होता है कि ये एक तार यहाँ होता है, एक तार यहाँ होता है, पर अंदर क्या होता है इसके, बाहर तो ऐसे कुछ पत्थर जैसा लगा होता है, बट अंदर क्या होता है, तो इसका जो तार है यहाँ तक होता है और दूसरा तार होता है यहाँ तक। बीच में ये दोनों कनेक्टेड नहीं होते, बीच में भरा होता है कार्बन। तो कार्बन जितना ज़्यादा या कम होगा उस हिसाब से उसकी करंट की वोल्टेज डिसाइड होगी, कितना करंट पास होगा और कितना नहीं होगा। ठीक है, अगर मतलब पाँच एम्पियर आया या दस एम्पियर आया तो उसमें से पाँच में से या दो या तीन ही बचेगा आगे ट्रांसफ़र होने, होने के लिए। और ऐसा क्यों करते हैं हम, क्योंकि जो हमारे आगे चीज़ लगी हुई है, अभी मैं आगे समझाऊंगा, तो उसको जितना करंट चाहिए हमको उतना ही देना। अगर ज़्यादा दे दिया तो वो ख-, ख़राब हो जाएगा, जल जाएगा, कम दे दिया तो वो चलेगा ही नहीं।
ठीक है। तो इस चीज़ को डिसाइड करता है हमारा रजिस्टर, कि एक तरीके की रोकथाम करता है करंट में, जो करंट हमारा ट्रांसफ़र हो रहा है उसके लिए एक रोकथाम डिसाइड करता है कि हाँ इतनी रोकथाम होनी चाहिए, इतना करंट पास होने दूंगा मैं। अभी रिएक्टेंस क्या होती है? अभी रिएक्टेंस देखो, रिएक्टेंस भी ऑलमोस्ट सेम सी ही होती है, सबको ohms में ही नापते हैं, ठीक है। अगर ये मीटर आपने कहीं देखा होगा तो इसमें ohms का साइन होता है और ohms में ही नापते हैं। कोई भी अगर इलेक्ट्रिक वाला बंदा देखा हो या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कर रहा हो कोई भाई या उसकी बहन, तो उसको पता होगा कि ohms कहाँ काम आता है या फिर क्या चीज़ें होती हैं। तो अभी अभी रिएक्टेंस क्या होता है? तो रिएक्टेंस एक तरीके की कोयल लगा लो। हमने स्कूल में पढ़ा था ना कि जैसे कि हम अगर कोई भी तार को ऐसे ऐसे राउंड करेंगे और उसके बीच से करंट पास कराएंगे यहाँ से यहाँ तक, जैसे कि यहाँ प्लस करंट यहाँ माइनस करंट, और पास कराएंगे तो बीच में वो एज ए मैग्नेट काम करेगा, वो कोयल एज ए मैग्नेट काम करेगी। तो सेम तरीके से ये होता है कि जैसे हमारे headphones होते हैं उसमें भी एक तरीके की क्या होती है, यहाँ से वायर जा रहा है और बीच में एक कोयल होती है, जो हमने speakers देखे हैं ना अपने, उसमें कोयल होती है, वो होता है रिएक्टेंस। मतलब जो करंट पास एक जगह से हो रहा है और दूसरी जगह से न्यूट्रल, मतलब एक तरीके एक जगह से प्लस एक जगह से माइनस जब जा रहा है, वो कोयल के थ्रू जा रहे हैं और उसके अंदर कुछ इमोशन क्रिएट होता है। उसके इलेक्ट्रॉन जब आपस में ऐसे ऐसे जाते हैं तो एक तरीके का इमोशन क्रिएट होता है, और जिस तरीके की कोयल है उस हिसाब से वो रिएक्ट करेगी। जिस तरीके का उसमें करंट बनेगा उससे जो भी इमोशन, जैसे कि अब उस वाली कोयल से क्या हो रहा है कि मैग्नेट बन रही है जैसे हमने तार से बनाई, दूसरी वाली कोयल से क्या साउंड बन रहा है ऐसे राउंड जाके, तो ये रिएक्टेंस होते हैं, किस तरीके का रिएक्ट करेगा वो, ठीक है। मतलब ये भी एक तरीके का रजिस्टर ही है, मतलब ये भी एक तरीके की रोकथाम कर रहा है, पर रोकथाम करके उस उसमें कुछ बदलाव कर रहा है, उससे कुछ क्रिएट कर रहा है वो चीज़ में, ठीक है ना। तो वो होती है रिएक्टेंस। अब इम्पीडेंस क्या होती है? इम्पीडेंस वो होती है जहां पर रजिस्टर या फिर कैपेसिटर और हमारे रिएक्टेंस का ये कोयल तीनों या दो तीनों या दोनों एक साथ लगी हो, उसे हम इम्पीडेंस बोलते हैं। बहुत जगह हमने सुना भी होगा कि इसमें ज़्यादा इम्पीडेंस है या कम इम्पीडेंस है, तो वो क्यों होता है देखो मैं बता देता हूँ। <clears throat> अब मान लो कि मेरा ये ईयरफोन है, इसकी इम्पीडेंस कम होगी। क्यों कम होगी? क्योंकि इसमें छोटी कोयल लगी है या फिर छोटा हमारा रजिस्टर लगा है, तो इससे इससे मतलब कम करंट की ज़रूरत है, तो उतना ही करंट इसी कोयल को मिल रहा है, तो इसकी कम इम्पीडेंस हो गई। तो इस एक तरीके से कम रोकथाम कर रहा है, क्योंकि इसको ज़्यादा करंट की वैसे ही ज़रूरत नहीं है, तो जो आगे से चीज़ करंट पास कर रही है वो कम ही पास करेगी, और उसी तरह ये इसको लेगी, तो इसकी कम इम्पीडेंस है। अब मान लो मैं कोई mixing headphones लेता हूँ, तो नॉर्मल मेरे ये headphones हैं, तो इनकी क्या होती है, इनकी इम्पीडेंस ज़्यादा होती है। अगर ज़्यादा इम्पीडेंस होगी तो उसको ज़्यादा करंट की ज़रूरत पड़ेगी, हैं, और ज़्यादा करंट की ज़रूरत पड़ेगी तो उस ज़्यादा करंट को रोकने के लिए उसके अंदर रैप, उसके अंदर रेजिस्टर, कैपेसिटर वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी, और कोयल तो उसमें है ही। और हर चीज़ में अपनी रेजिस्टेंस होती है, हर चीज़ में अपनी खुद की रोकथाम होती है। जैसे कि हम कोई भी वायर है, अगर हमने मोटा वायर ले लिया और उसमें से करंट कम पास करवा रहे हैं, मतलब आ, हमने बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज का तो वायर ले लिया और उसमें हमने एक बैटरी कनेक्ट कर दी, ये लगा लो छोटी वाली बैटरी कनेक्ट कर दी, तो क्या लगता है कि मतलब अगर हम एक जगह से उसे जोड़ेंगे और दूसरा एंड उसका कनेक्ट कर देंगे तो क्या लगता है कि उसका जो करंट जा रहा है उसमें से पास होके वो क्या वो पहुंच पाएगा पूरा रास्ते? वो रास्ते में ही डिस्ट्रॉय हो जाएगा वो करंट। क्यों? वहाँ तो कोई रजिस्टर वगैरह नहीं लगा हुआ, बट वायर ज़्यादा मोटे, इसलिए कि मतलब क्योंकि उनमें खुद की रेजिस्टेंस उतनी, खुद की रोकथाम इतनी है कि वो इतने कम करंट को पास होने नहीं देगा। अगर, अगर इतने मोटे वायर में से करंट को पास होना है तो उसे ज़्यादा करंट की ज़रूरत होगी, तभी वो उस रेजिस्टेंस को तोड़ पाएगा और आगे बढ़ पाएगा, नहीं तो आगे नहीं बढ़ पाएगा करंट, वो रास्ते में ही रह जाएगा। अब सेम चीज़ हमारी headphones खरीदते टाइम होती है। अगर हम कोई भी headphones खरीदते हैं तो हम उसमें चेक करते हैं कि यार mixing के लिए लेना है या सिर्फ गाने सुनने के लिए लेना है। अब जैसे कि हमने कई headphones में देखा होगा thirty two ohms, eighty ohms, two fifty ohms, ohms वाला फंडा क्या, सेम यही चीज़ है। कुछ headphones को कम करंट की ज़रूरत है क्योंकि वो कम सिग्नल प्रोड्यूस करेंगे, कम कम क्वालिटी प्रोड्यूस करेंगे। उनका काम सिर्फ हमको एक्सपीरियंस देना है, म्यूजिक, अच्छा म्यूजिक सुना दो, बहुत है। बट जो डिटेल्स हमको सुननी है वो ज़्यादा ohms वाले headphones में सुनेंगे। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा करंट लेते हैं, उनमें ज़्यादा बड़ी कोयल लगी है, ज़्यादा रजिस्टर्स लगे हैं, तो उनमें ज़्यादा करंट की ज़रूरत है तो ज़्यादा डिटेल्स वो दे पाएंगे। अब जैसे कि नॉर्मली हमारे mixing headphones ही ले लो, उनमें वेरिएशंस होती है अलग अलग टाइप की। कुछ सिर्फ हमारे रिकॉर्डिंग के टाइम यूज़ होते हैं headphones, जैसे कि हम पहनते हैं, रिकॉर्ड करते हैं माइक के सामने, तो वो सिर्फ रिकॉर्डिंग के टाइम यूज़ होते हैं। दूसरे कि हल्की फुल्की mixing भी हो जाए और हम रिकॉर्डिंग भी कर लें, वो एक सिर्फ रिकॉर्डिंग के लिए होते हैं, होते सिर्फ वो mixing के लिए, क्योंकि उनकी क्वालिटी इतनी हाई होती है। एक तो पह-, पहली बात महंगे होते हैं, दूसरी बात ज़्यादा करंट चाहिए। अगर हम mixing वाले headphones को हमारे फ़ोन में लगाएंगे तो वो साउंड ही नहीं देंगे, क्योंकि हमारा फ़ोन उतना करंट प्रोड्यूस कर ही नहीं सकता कि उनको इतनी पावर दे दे कि वो उस क्वालिटी का साउंड प्रोड्यूस कर पाएँ। बट हाँ, हम नॉर्मल अपने headphones को अगर हमारे इंटरफेस में लगाएंगे तो ये साउंड देंगे, बट वो क्वालिटी नहीं दे पाएंगे, वो हमारी क्या डिटेल्स नहीं दे पाएंगे जो हमको डिटेल्स चाहिए हमारी mixing करने के लिए, जो हमको डिटेल्स चाहिए वो नहीं दे पाएंगे हमारी ये सस्ते ईयरफोन्स या फिर headphones. तो इसलिए हमें हमारी mixing के लिए अलग से headphones लेने पड़ते हैं। ज़्यादा महंगे तो होते हैं बट mixing ए वन होती है उनकी, मतलब प्रीमियम एकदम।
अभी मैंने भी एक headphone मंगवाया हुआ, कुछ दिनों में आ जाएगा, तो उसका रिव्यू भी जल्दी आने वाला है, तो उसके लिए वेट करना। आई थिंक अभी पूरा डाउट क्लियर हो गया होगा ये सब चीज़ें हैं क्या। मैंने जितना हो सका है उतना ज़्यादा ईजी तरीके से बताया है, और ज़्यादा डीप में जानना तो यार इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के कोर्स में तुम एडमिशन ले सकते हो, तो वहाँ पे ज़्यादा अच्छे से समझा पाएंगे, क्योंकि जितना हमारी म्यूज़िक प्रोडक्शन में ज़रूरत थी इस चीज़ की, अगर साउंड डिज़ाइन में जाते हो तो वहाँ भी इन चीज़ों का ज़्यादा डेप्थ में समझाया जाएगा, बट जितनी म्यूज़िक प्रोडक्शन में ज़रूरत थी उतना मैं समझा चुका हूँ, इससे ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है, इतने में ही हमारा काम हो जाएगा। अगर हम कोई चीज़ लेने जाएंगे, स्पीकर, headphones वगैरह कुछ भी, तो हमें एटलीस्ट लेवल्स का पता होगा कि इतने ohms इतना क्वालिटी, इतने ohms उतना क्वालिटी, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा आसान चीज़ थी, कुछ भी मुश्किल नहीं था। अगर कुछ भी मुश्किल आती है तो मुझे मेरे Instagram पे फॉलो करो, वहाँ पे मैं ज़रूर हेल्प करूँगा। और फ़िलहाल तो मैंने Discord सर्वर भी बना लिया है, तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक होगा, तो आप मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ जो भी म्यूज़िक में इंटरेस्टेड हैं। तो चलिए दोस्तों, ओवर एंड आउट।